आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीका से आप virtual ID यानि भी ID कैसे आप generate करेंगे खुद से अपने mobile phone से laptop से अगर आपका पुराना अधार काड है तो पुराने अधार काड पे virtual ID जो है नहीं रहता है तो क्या होता है कहीं कहीं बैंक में या फोर्म अगर भरते हैं तो वहां पे virtual ID का option रहता है तो इस situation में आप सोब बाले के पास या cyber cafe में जाते हैं तो वहां पे आपको यहीं छोटी से चीज करने के लिए आपको 50 से 60 रुप्या ले लेता है और कहीं कहीं तो 100 रुपीस भी ले देने का तो मैं आपको पताऊंगा किस तरीका से आप खुद से अपने mobile phone से laptop से कैसे आप अपने अधार card का भी चोल आईडी कैसे आप जेनरेट करेंगे सोगाज मैं इंजिनियर राजा और मैं आप से सेज़ करता हूं कि अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राब नहीं करेंगे वही खुद से कहीं पे जाए बिना सोब पे जाए बिना पैसा खर्च किये क्योंकि आए दिने अभी के टाम में हर इंसान के पास Android मोबाल होता है और उसमें 4GB तो होता ही होता है तो मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप खुद से अपने अधार card का भी चोल करते हैं अधार card का भी चोल आड़ी जन्रेट करते हैं आपने अधार card का भी चोल आड़ी जन्रेट करने के लिए सबसे पहले क्या करना कोई ब्राजर को ओपन करेंगे और यहां पर आपको टाइपिंग कर देना है www.uidai या सिंप्ली यू आइडी डालेंगे तो आपके सामने में कुछ इस तरीका से यह पर इसका कुछ लिंट आ जाएगा आप यहां देख रहें कि यू अगर आपका पुराना अधार कार रहें उसके जो वे विश्यूल आईडी नहीं है तब आप यहां से बहुत ही असानी से उसको जनेरेट कर सकते हैं अब कैसे करना है चले मैं आपको यहां पर प्रैक्ली देखाऊंगा यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर ग्येत अधार को कुछ आपर उसके आपको मिल लाता है श्कूराए को करके नीचे आएंगे नीचे आने को यहां भी अपडेटवांना अधार कार्ट को को यहां सा वुन कर सकते हैं और जिए जए अगम अधार से यहां पर आपको एक ऊप्शन हों हो ब्लारा होगा देखरे हैं वरुक्णा यहां से आपना डेटार कर सकते हैं तो यहां पर करेंगे आपके सामने कंगी इस तरीकے से यह एकिन होके आयता है अपना आधार कारण जो भी आपका हणा हर कार है जिसका जालेपकर नबर यहां यहां पर ठीप वाले पर किलिक कर देना है आपके रिजिस्टर मॉबाइल नमर पर जवाव कर देना है अधिया है यहां लिवाइल लिए यहां पर आपको दखावा है यहां पर नमबर डाल से चले में यहां पर अपना की डाल लेता हूं यहां पर देखिए जो हैं आपको इसे वाले और यहाँ पर यहाँ पर हाल की आपके घार काड में नहीं है तब आपकेती आसानी से आप अपना जो है वह चोला आईडी जनरेट कर सकते हैं और यहां पर देखें कि आप बढ़ा जा रहा है कि योर वह चोला आईडी सेंड यो रिजिस्टर मुवाल नमबर और यहां पर आपको सार में भी यहां पर सो हो रहा है यहां पर सार में आपको मुवाल पर सेंड कर कर सकते हैं आपने जाना कि किस तरीक में से आप अपने अधार कार्ण का वह चोला अरी कैसे जनरेट करेंगे So I hope कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए अपने फ्रेंट के साथ से एर करिए अगर आपके दिल में कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाके